जय महाकाल मेरे प्रिय साधकों और मेरे प्रिय मित्रों। आज मेरी वैसी तबीयत थोड़ा ख़राब है। आज मैं आप लोगों के सामने एक अद्भुत मंत्र लेकर आया हूँ। अद्भुत बंगाली अति प्राचीन मंत्र है ये, हजारों साल पुराना। और यह जो मंत्र है इसमें खुद अपने आप में एक चमत्कार है। ये मंत्र स्वयं सिद्ध मंत्र है, आपको सिद्ध करने की ज़रूरत नहीं है। बस मंत्र अच्छे से याद कर लो, कंठस्थ कर लो और आप इस मंत्र का प्रयोग कर सकते हैं। आज का जो हमारा मंत्र है यह है हाथ चलाने का मंत्र। हाथ चलाने का मंत्र मतलब क्या? हाथ चलाना मतलब क्या? कोई भी तुला राशि वाला व्यक्ति या फिर जिसकी राशि कमज़ोर हो ऐसा व्यक्ति, उसका जो अपना दाहिना हाथ है वो ज़मीन पे रख दे और थोड़ी सी मिट्टी लेकर इस मंत्र से अभिमंत्रित करके उसके हाथ में डाल दो और आगे एक लाइन खींच दो किसी भी लोहे के चीज़ से, तो वो हाथ उस लाइन तक जाके रुक जाएगा। आप चाहे उतने दूर खींच सकते हैं लाइन। किसी किसी का हाथ बड़ा तेज़ी से चलता है और किसी किसी का हाथ स्लो चलता है। कोई कोई तुला राशि का हाथ इतने स्पीड से चलता है कि आपको उसको दौड़ के पकड़ना पड़ेगा, ऐसा भी होता है। कई बार किसी का मुंह फूट गया है, समझ रहे आप, दांत गिर गए हैं इस प्रयोग के वजह से, क्योंकि हाथ रखा रहता और वह हाथ एकदम से खींचता। अब मैं आपको समझा दूं किस तरह, जैसे मान लो आप हाथ रखा है कोई आपने और आपके हाथ में किसी ने रस्सी बांध दिया और उस रस्सी को किसी कार से बांध दिया, तो आप कैसे घसते हुए जाओगे? अगर वो कार चलेंगी तो आपको कैसे रगड़ते हुए ले जाएंगी। ठीक उसी तरह होता है कई कई बार, क्योंकि कोई कोई तुला राशि वाला बहुत पावरफुल होता है। तो हाथ चलाने का मतलब कुछ tantric लोगों को उनके कुछ विशेष क्रिया के लिए तुला राशि वाला चाहिए रहता है। तो वो जो तुला राशि वालों की वो लोग शोध करते हैं। तो जो तुला राशि वाला अगर जिसका हाथ चलता है उसके हाथ में ये लोग एक काजल लगा देते हैं। वो काजल बनाया हुआ रहता अभिमंत्रित करके, नाखून पे, हथेली के बीच में, या फिर एक गोल डब्बी होती है जिसमें काजल लगा होता है, वो उसके हाथ में दे देते।
उसके बाद उसको उस डब्बी के अंदर ऐसा लगेगा कि वो डब्बी नहीं है, वो एक थिएटर में बैठा हो, सिनेमा हॉल में बैठा हो, ऐसा। उसको उस डब्बी के अंदर कई सारे छत्तीस कोटि देवी देवताओं के दर्शन होते हैं। और उससे आप अपने जीवन की भूत, भविष्य, वर्तमान, जो कुछ आप पूछोगे वो उसका सटीक जानकारी देगा। आपके भूतकाल की जो भी आप बात पूछोगे, जो आपको पता है, उसकी भी वो पूरी आपको जानकारी सही सही बताएगा। ज़मीन के अंदर गड़ा हुआ गुप्त धन हो, खास करके इसका उपयोग ज़मीन में गड़ा हुआ गुप्त धन के लिए ही लोग करते तुला राशि वालों का, तो क्योंकि उन्हें दिखता है किस जगह गुप्त धन छुपा है, गड़ा धन छुपा है, उसमें क्या-क्या सामग्री है, वो सब बता सकते हैं। खैर हमें उससे क्या, पर आपको जानकारी देना है, जानकारी के लिए मैं बता रहा हूँ। तो यह मंत्र उसलिए होता है, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ हाथ चलाने की क्रिया, इससे आप कुछ सवाल भी पूछ सकते हैं। अगर आपको सवाल पूछे तो बोलो लेफ्ट जा या राइट जा, तो हाथ वैसा भी चल के जवाब देता है। तो मैं ये नहीं बोलूँगा सिर्फ तुला राशि का ही हाथ चलता है, वो तो तांत्रिकों को चाहिए तुला राशि, लेकिन अगर आप ऐसे ही किसी को चमत्कार दिखाना चाहते हैं तो किसी का भी हाथ चल सकता है, लेकिन हर किसी का नहीं चलेगा। ये आप अभी भी समझ लो, मैं ये नहीं बोल रहा कि हर किसी का हाथ चलेगा। दस लोगों में तीन चार लोगों का हाथ चल जाएगा, ये पक्का है। तो यह मंत्र अति प्राचीन है और मैं आपको इसी तरह दुर्लभ खतरनाक विद्याओं के बारे में जानकारी दूंगा। <clears throat> आज मैंने सोचा कि आपसे थोड़ी लंबी बात की जाए, क्योंकि दो साल से आप लोगों से मैं दूर था, दो साल तक मेरा चैनल बंद था, क्योंकि मित्रों मुझे इतना समय नहीं मिल पाता कि मैं वीडियो बनाऊं, क्योंकि मेरा ऐसा काम नहीं कि सिर्फ ये तंत्र मंत्रों के सहारे मेरा घर चलता हो या तंत्र मंत्र के सहारे मैं चल रहा हूँ। नहीं, तंत्र मंत्र मेरा एक फैशन था, जैसे हर किसी का एक फैशन रहता है, किसी को वकील बनना है, किसी को डॉक्टर बनना है, किसी को एक्टर बनना है, तो वैसा ही मेरा सपना था, मुझे एक तांत्रिक बनना था। तंत्र मंत्र में मुझे बचपन से रुचि थी। मैं जब सात साल का था, सात या आठ साल का होगा, मैं मेरे घर की सेलोरा टीवी बेचकर मैं ये तंत्र मंत्र सीखने के लिए घर से भाग गया था। तो यहाँ से मेरी शुरुआत थी।
तो कुछ ऐसे मंत्र हैं जिसके बारे में हम थोड़ी बहुत चर्चा कर लें। <clears throat> मित्रों, एक ऐसा खतरनाक मंत्र है, पर मैं डर रहा हूँ कि वो आप लोगों के साथ साझा ना करूँ करके। मेरा दिल बोल रहा है कि यूट्यूब में नहीं डालना चाहिए और मैं बहुत सोच रहा हूँ, कभी दिल हाँ बोलता है कभी ना बोलता है, क्योंकि इसका मिसयूज़ होगा। क्या पता कौन किसके ऊपर वार कर दे, है ना, क्योंकि बड़ा खतरनाक मंत्र है ये। कोई एक पेड़, केले के साइज का बोलो या बाँस के बाँस के साइज का कोई एक पेड़ देख लो, कोई भी ए टू जेड दुनिया का कोई भी पेड़ चलेगा। और आपको सुबह सूरज निकलने से पहले एक लोहे की कुल्हाड़ी लेकर आपको उस पेड़ के पास जाना है और वो एक मंत्र है, वह मंत्र आपको पढ़ना है तीन बार और फूक मारना है नौ बार। कितने बार? तीन बार मंत्र पढ़ के नौ बार फूक मारना है कुल्हाड़ी के धार के ऊपर। और वो जो पेड़ है उसको तीन घाव देने हैं, एक दो तीन। फिर से वापस आप तीन बार मंत्र पढ़ोगे, कुल्हाड़ी के धार पे नौ बार फूक मारोगे, वापस तीन घाव उस पेड़ को दोगे, फिर वापस एक बार वैसे ही आपको करना है, टोटल तीन बार। तो कितने घाव दिए आपने पेड़ को? नौ घाव, है ना। तो उस मंत्र के बीच में जो आपका दुश्मन है उसका नाम होता है, नाम लिया जाता है मंत्र में। आप देखेंगे वो पेड़ सूखना चालू हो जाएगा। आप, मैं ऐसा नहीं बोल रहा, आप तो सोचेंगे कि छोटा सा पेड़ है उसको मारेंगे तो सूख जाएगा, नहीं, आप बड़े से बड़ा पेड़ ले सकते हैं। दुनिया का बड़े से बड़ा पे, पेड़, पीपल से बड़ा, वड़ से बड़ा कोई पेड़ है क्या? विशाल पेड़ और मजबूत पेड़ नहीं, तो वो पेड़ भी आप ले सकते हैं, लेकिन वो पेड़ों को सूखने में समय लगेगा। तो तो आपका जो दुश्मन है उसको भी धीरे धीरे उसके ऊपर असर होगा। इसलिए हम बोलते हैं छोटा पेड़ लो, ताकि वो भी पेड़ पे जल्दी असर होगा, जल्दी सूखेगा और आपको उसका रिजल्ट जल्दी दिखेगा। तो ये जैसा जैसा आपका पेड़ सूखता जाएगा वैसा ही वैसा वो आगे वाला व्यक्ति सूखता जाएगा, उसके शरीर का खून पूरा सूखता जाएगा, पानी बनता जाएगा। वो मोटा आदमी भी अगर होगा ना, सौ किलो वेट का भी आदमी होगा, आप देखेंगे महीने भर के अंदर में वो चालीस किलो का बन जाएगा, ऐसा सूख जाएगा, आप नहीं पहचान पाएंगे एक महीने बाद कि अरे ये वही है करके।
और उसे अगर आपको ठीक करना है तो वही मंत्र है। उस मंत्र में बीच में दो तीन जगह मंत्र है, उसको उल्टा करना है दो तीन शब्दों को, और जैसी आपने क्रिया किया वैसी ही क्रिया जाके करना है। तो जितना दिन में वो पेड़ सूखा था, मान लो तीस दिन में पेड़ सूखा था, तो वापस तीस दिन लगेंगे उस पेड़ को हरा भरा होने में, हरा भरा हो जाएगा। लेकिन याद रहे, पेड़ मरने से पहले आपको ठीक करना है। अगर पेड़ मर गया तो वो आदमी मर जाएगा। अगर पेड़ सूख गया पूरा पर जिंदा है तो भी पेड़ वापस हरा भरा हो जाएगा और वो आदमी भी हरा भरा हो जाएगा। तो ये बात ध्यान रखिए, इतना खतरनाक ये मारन मंत्र है, ये आदमी को तड़पा तड़पा के मारता है, इसलिए मैं इसे शेयर नहीं करना चाह रहा हूँ। बहुत खतरनाक मंत्र है। एक है बान मंत्र। ये बान मंत्र भी इतना खतरनाक है, जो मैंने पहले पेड़ का बताया वो स्वयं सिद्ध मंत्र है, उसको सिद्ध करने की जरूरत नहीं, बस याद करो, जाके प्रयोग करो तो आप परिणाम दिख जाएगा। और जो मैं अभी और मंत्र बोल रहा, बान मंत्र, यह भी स्वयं सिद्ध मंत्र है, इसको भी आपको याद याद ही करना है खाली, कोई जप वप नहीं करना है इसको। इस मंत्र को अगर आप पढ़ेंगे, आपके दुश्मन को ऐसे जगह बैठो जहाँ से आपको आपका दुश्मन दिखाई देता हो, और उसको देखते हुए ये मंत्र पढ़ो, आप देखेंगे उसको ऐसा लगेगा किसी ने उसके सीने में तीर मारा, ऐसा दर्द उठेगा और नीचे ज़मीन पे गिर जाएगा और ज़मीन में लौटने लगेगा। ये इतना खतरनाक मंत्र है, मुंह से खून फेंक देता है। तो यह भी मंत्र बड़ा खतरनाक है, इसको बान बोलते हैं बंगाली में, इस मंत्र को बान मारना बोलते हैं। ये अगर कोई बंगाली मेरा ये भाई होगा जो वीडियो देख रहा तो समझ जाएगा बान मंत्र कि मैं क्या बात कर रहा हूँ। तो तो बंगाल में बान मंत्र बहुत फेमस है, इससे अच्छे अच्छे लोग घबराते हैं और डरते हैं बान से। तो यह भी मैं आपके साथ देना चाहता, लेकिन मेरा मन नहीं मान रहा मैं दूँ। जो मेरा शिष्य बनेगा विचार करूँगा उसे दूँ या नहीं दूँ, भरोसा होने के बाद, क्योंकि मैंने आज तक इसका कभी उपयोग नहीं किया। उपयोग मैंने देखा है लेकिन कभी मैंने किया नहीं है। क्यों नहीं किया? क्योंकि किसी का बुरा मुझे नहीं करना है। मेरे गुरु से लिया हुआ मंत्र है, किसी का ये नहीं है बुक या किताब में का मंत्र। एक मंत्र और बताता हूँ, थाली चिपकाने का। हाँ, ये मंत्र तो मैंने पहले डाला था, तो तो पर मैंने वीडियो उड़ा दिया था क्योंकि चैनल बंद करने के हिसाब से, तो मैं इसको फिर से अपलोड कर लूँगा। ये भी एक बहुत प्रचलित और विद्या है बंगाल की, थाली चिपकाना। मित्रों, एक ऐसा व्यक्ति था, इसमें तीन पार्ट है थाली चिपकाने का। एक आप सांप का जहर उतार सकते हैं, एक में कुत्ता, बिच्छू और भी ऐसे कोई जहरीले चीज़ काट लिए तो उसके लिए है, और एक है बदन दर्द, बुखार, कमर दर्द, कोई किसी की नस लग गई हो, कमर लग गई हो, है ना, मांसपेशियों में दर्द हो, या कोई बाहर का भूत प्रेत लग गया तो वो एक पार्ट। ऐसे तीन पार्ट में मंत्र है अलग अलग थाली के। तो एक मेरे परिचित व्यक्ति थे, उनको हमारे यहाँ का एक सबसे जहरीला सांप है, उसको बोलते हैं मनियार। और वो उसका मैं बताता हूँ, ज़्यादा बड़ा नहीं होता है, काला होता है, एकदम काला, ब्लैक, और उसके ऊपर सिल्वर कलर के टिपके टिपके होते हैं। यूट्यूब पे अगर मनियार स्नेक देखोगे तो मिल जाएगा आपको, बहुत जहरीला होता है, नाग के नाग जो है उससे भी जहरीला है। तो एक ही आदमी को वो सांप तीन बार काटा, पहले बार काटा तब भी मैंने थाली से जहर उतारा, दूसरी बार काटा तब भी थाली से जहर उतारा, तीसरी बार काटा तब भी इसी थाली से जहर उतारा। तो ये बहुत पावरफुल है, जहर वहर सब उतरता है। पर आजकल वैसे tantric नहीं रहे जिनके पास ये सब मंत्र हो। tantric है, मैं ये नहीं बोल रहा नहीं रहे, लेकिन वो एक आम ज़िंदगी जी रहे, साधारण ज़िंदगी जी रहे हैं। उनके पेट में दर्द होता है, अपना गुण जो है किसी को देने के लिए, अपने मंत्र दूसरों को देने के लिए उनको तकलीफ़ होती है, जैसे कि उन्होंने ये सब मंत्रों की पैदाइश की है। दुख होता है मुझे इस बात का कि ये इतने कपट भरा हुआ है इनके मन में। आप कामाख्या के उधर जाएंगे mayong साइड, तो mayong में आज भी कुछ tantric है। मेरे भी गुरुजी mayong से थे, लेकिन उन्होंने मुझे सब सिखाया। लेकिन वहाँ के कुछ tantric है जिन्हें मैं जानता हूँ, मुझे तो उनकी ज़रूरत नहीं है, लेकिन मैंने उनके सामने गिड़गिड़ाते हुए लोगों को देखा हूँ, पर ये किसी को सिखाते नहीं, उनके पेट में दर्द उठता है सिखाना बोले तो। कपट ये जो गलत है, और इसी के वजह से ये विद्याएं लुप्त होती जा रही है। और इसीलिए मैं बांट रहा हूँ मित्रों, नहीं तो मुझे कोई ज़रूरत नहीं है, मैं संपन्न हूँ, ऐसा कोई झोला छाप tantric नहीं हूँ मैं, समझ रहे हैं आप, कि इसके ऊपर मैं मेरा घर चलाता हूँ, ऐसा नहीं है। तो काजल का मंत्र है, प्रसूति का मंत्र है, नींद लगाना, ये एक बहुत खतरनाक मंत्र है मित्रों, ये तो मैं आपको नहीं दूंगा। जो कोई शिष्य बनेगा और जिसका जिस पे मुझे भरोसा होगा तो सिर्फ उसी को सिखाऊंगा, बहुत खतरनाक है।
सांप बिच्छू काटने का जो थाली का मंत्र है वो वो सिखाऊंगा। तो अभी देखो मित्रों, ये मंत्र जो है स्क्रीन पे आ रहा है, इसे आप देख लो। माँ काली नाची तेचे हासी तेचे कापी तेचे चलो माँ दोहाय तोमार धर्मेर किरे दोहाय माँ काली तोमा के धर्मेर दोहाय दोहाय माँ काली। यह मंत्र है। तो इस मंत्र को आपको अच्छे से कंठस्थ कर लेना है और उसके बाद में आप प्रयोग में ले सकते हैं। इसको कोई आपको सिद्ध करने की ज़रूरत नहीं है। उसके बाद मित्रों, सिंदूर वशीकरण है, मच्छी का कांटा, बहुत अच्छा आपको बता दूं, मच्छी का कांटा ये एक बहुत चमत्कारी मंत्र है मित्रों। इसका चमत्कार करने के लिए आपको आगे वाला व्यक्ति आपके सामने नहीं होना। कैसा? जैसे कि मान लो आप रहते हो कलकत्ता में और आपका कोई दोस्त बैठा है मुंबई में, किसी होटल में या घर में वो खाना खा रहा, मच्छी खा रहा है। मच्छी खाते खाते उसके गले में कांटा लटक गया। आपने देखा होगा मच्छी खाते खाते कई बार कांटा अटक जाता है गले में, बड़ा तकलीफ देता है। ऐसे टाइम में अगर आपका दोस्त फ़ोन करता है, अरे भाई मेरे गले में कांटा फंस गया, तो आप अपने ही घर पे मंत्र पढ़ के खुद के गले के ऊपर से तीन बार ऊपर से नीचे की तरफ हाथ घुमाएंगे और उसको फ़ोन करके बोलेंगे देख तेरा कांटा निकल गया, तो उसका कांटा निकल गया। आपका फ़ोन लगाने तक वो खुद बोलेंगे अरे भाई कांटा निकल गया मेरा। तो ये इतना पावरफुल मंत्र है। तो ये देखे होंगे बंगाली लोग जो है वो लोग मच्छी वगैरह खाते हैं, लेकिन वो उनको कांटे का डर नहीं है। और ये आमतौर पे हर बंगाली के घर पे ये मंत्र मिल ही जाएगा, जहाँ तक बहुत प्रचलित मंत्र है ये अभी। तो ऐसे बहुत पावरफुल अलग अलग मंत्र हैं मित्रों, मैं दूंगा। आज raksha mantra दिया, रक्षा के कई प्रकार है, रिंगन मंत्र है, राम रेखा है, बहुत सारे मंत्र हैं जो मैं आपको दूंगा। देखो मित्रों, अगर आपकी सुरक्षा मजबूत नहीं है तो आप एक अच्छे तांत्रिक कभी नहीं बन पाएंगे। इसीलिए मैं आपसे हमेशा कहूँगा कि आप सुरक्षा के ऊपर अच्छा ध्यान दें, तब आप एक अच्छे तांत्रिक बनेंगे। दुख की बात यह है मित्रों, मैंने इतनी तकलीफ करके हासिल किया। <coughs> मुझे <coughs> सीखते समय में गुरुजी, मेरे जो गुरुजी है, उन्होंने मेरी कई तरह से परीक्षा ली, पर मैं भागा नहीं, मैं पूरा सीखा। पर मैंने पचासों लोगों को दीक्षा दी। आप यकीन नहीं मानेंगे, सीखने से पहले ये लोग इतने गारंटी से और कॉन्फिडेंस से बोलते, गुरुजी मैं सीख जाऊंगा, मैं सीख जाऊंगा, मैं सीख जाऊंगा, मैं कर लूँगा, मैं डरता नहीं, मैं ये नहीं वो नहीं। और यहाँ आने के बाद में एकदम डरपोक बन जाते कुछ ही दिनों में। कुछ कुछ लोगों ने जो जो बात की यहाँ पे मैं वही आपको बता रहा। एक था वो बोलता है कि गुरुजी मैं आपके घर की लेटरिन बाथरूम धोऊंगा, मैं आपके घर के बर्तन घसूंगा, मैं आपकी गाड़ी धोऊंगा, आपकी गाड़ी चलाऊंगा ड्राइवर बन के फुकट में, पर मैं अब सीखूंगा नहीं। क्यों? डर के मारे, डर बैठ गया उसके मन में। एक आया था बड़ा चैलेंज कर कर, उसने बोला कि गुरुजी मैं सिर्फ आपके दर्शन करूंगा, वो उसने भी हाथ हटा दिया, नहीं सीखा। एक और दूसरा आया था, वो भी चला गया। ऐसे कई लोग आए पर सीखते नहीं है। मित्रों, अगर सही में आप में डेयरिंग है ना तो ही ये लाइन में आओ, क्योंकि ये खतरनाक चीज़ है। और इसको अगर आप सीखने आ रहे हो तो सर पे कफन बांध के इस लाइन में उतरो तो ही आप सीख पाओगे। अगर आपके मन में डर रहा ना, एक तो आप पागल हो जाओगे या आप मर जाओगे किसी साधना में। क्योंकि ये जो samshan sadhna वगैरह जो हम सुनते हैं, ये यूट्यूब पे लोगों ने मजाक बना के रखा है, हंसी आती है इन लोगों पे। ये बहुत खतरनाक चीज़ें हैं। मैं हमेशा समझाता हूँ कि ये बहुत खतरनाक चीज़ें हैं। जब आप इनको छेड़ोगे, जब तक आप छेड़ोगे नहीं तब तक ये आपके लाइफ में नहीं आते। जब आप छेड़ोगे ये आपके लाइफ में प्रवेश करते, क्योंकि आपके और उनके जीवन के बीच का दरवाज़ा खुल जाता है और कभी भी आपके जीवन में आ जा सकते हैं, ये आप ध्यान रखें। इसीलिए हर तांत्रिक सबसे ज़्यादा ध्यान देता है अपनी रक्षा सुरक्षा इन बातों पर, और उसके बाद ही आगे बढ़ता है। और एक सच्चा गुरु कभी भी अपने शिष्य को जब तक कि मजबूत नहीं करता, जब तक कि उसको इस काबिल नहीं बनाता कि वो खुद की और दूसरों की रक्षा कर सके, तब तक उसको आगे का ज्ञान नहीं देता है। मैंने भी, मैं एक आपको घटना बताता हूँ। मेरे शुरुआत में चार शिष्य आए थे सीखने के लिए। उनको लेकर गया मैं samshan sadhna की क्रिया बताने। हम क्रिया करने नहीं गए मित्रों, सुन लो अभी भी। और ज़्यादा समय भी नहीं हुआ था, रात के ग्यारह बज रहे थे और मैं उनको बस क्रिया करके बता रहा था ताकि उनसे कोई भूल चूक ना हो, वो समझाने के लिए ले गया था। तो वो मुझे अच्छे से याद है, एक नदी का घाट था और उस घाट पर शमशान था, यानी नदी के घाट पे चीता जलाते थे, कोई ऐसा बना हुआ शमशान नहीं था। और उसके ऊपर से एक पुलिया गुजरता था। तो उस पुलिया के जस्ट बाजू में थोड़ा नीचे नदी के पास हम लोग बैठ के आ, मैं उनको साधना की पूरी क्रिया समझा रहा था, किस तरह से क्या क्या चीज़ें डालनी है, क्या करना है, क्या नहीं करना है, ये मैं उनको समझा के बता रहा था।
तो मैं उनको समझा के बता रहा था। अब बताइए, सिर्फ मैं उनको समझा के बता रहा था, क्रिया कर रहा था और कुछ मंत्र हमने सबने मिल के पढ़ा, एक दस पंद्रह मिनट उनको मैं प्रैक्टिस करवा रहा था। मित्रों, ये प्रैक्टिस के समय प्रैक्टिस के समय वहाँ पे एक शक्ति आ गई। शक्ति कहाँ से आई कि हम देख रहे थे पुलिया, ऐसा लंबा पुलिया हमको पूरा दिखाई दे रहा, कौन कहाँ से आ रहा है हमें क्लियर दिखता था। अचानक बीच पुलिया में से एक आदमी प्रकट हुआ और वो चलकर आया हमारी तरफ, पुलिया के ऊपर ही था, हमारे पास ऐसा आमने सामने। हम ज़्यादा ज़्यादा पुलिया से थे एक पंद्रह, दस पंद्रह फीट दूरी पे बैठे तो, और वो पुलिया की हाइट कम थी, एकदम कम हाइट का पुलिया, दस फीट ऊंचा होगा ज़्यादा ज़्यादा, पुराने ज़माने का पुलिया था। <clears throat> तो वो हमें गाली देने लगा और गाली देने के बाद में हमारे तरफ देखते हुए उसने पुलिया के ऊपर पेशाब करना चालू किया, मूत्र विसर्जन। तो फिर मैंने क्या किया, खुद के ऊपर रक्षा किया, मेरे जो वो जो सीखने के लिए जो चार लोग आए थे उनके ऊपर भी रक्षा मारा। रक्षा तो हमने पहले ही किए थे, लेकिन फिर भी हमने और रक्षा मारा और हम रिंग के बाहर गए। तब तक वो निकल चुका था, हम रिंग के बाहर गए। सबसे पहले हम उस जगह गए जहाँ पे उसने पेशाब किया हमारे सामने, क्योंकि हमने उसको पेशाब करते हुए देखा पूरा। उसने एक बीस सेकंड करीब उसने पेशाब किया हमारे सामने। हम उस जगह पर गए, हमने उसकी पेशाब की धार भी देखी थी। हम उस जगह जाकर जब देखते हैं तो वो ज़मीन पूरी सूखी है। ये देखने का कारण ये था क्योंकि हम जब बाहर निकले, टार्च इधर उधर जब हमने मारा तो हमको कोई नहीं दिखा करके हम उसकी पेशाब की जगह देखे तो जगह भी पूरी सूखी थी। फिर हम सब समझ गए। फिर मैंने समझाया कि देखो आज मैं था करके उसने ज़्यादा तकलीफ़ नहीं दिया, गाली गलौज देके चला गया, क्योंकि उसने देखा कि यहाँ पे इसका गुरु बैठा है। अगर यही अगर मैं नहीं होता, आप लोग होते चार लोग, तो आपको ये कितनी तकलीफ़ देता। तो आप सोचिए, मेरे वो चार जो सीखने के लिए शिष्य आए थे, मैं था करके वो उतने डरे नहीं, लेकिन उसके बाद में वो साधना के लिए जाने के लिए उन्होंने हिम्मत भी नहीं किया। तो यही बात होती है कि जब कुछ देख लेते हैं इंसान तो वो डर जाते हैं और फिर वो करने की हिम्मत नहीं करते। तो अगर आप में ऐसा होना चाहिए कि लालच के वजह से आप ये सीखने मत आओ। अगर लालच से भी आओ तो कोई बात नहीं, फिर आप में उतना हिम्मत होना चाहिए। कफन बांध लो सर पे, ये सोच के कि मरा तो मरा, बचा तो बचा, तो ही आप साधक बन सकते, नहीं तो नहीं। डेयरिंग होना, और बोलते हैं ना, डेयरिंग अगर आप में नहीं है तो कुछ नहीं।
तो मैंने भी बहुत तकलीफ़ें उठाई है ये सब सीखने के लिए। अगर आप लोगों को कोई भी ऐसा साधना सीखना है या साधना के बारे में जानकारी चाहिए तो मुझे आप लोग कमेंट करो। कोई जड़ी बूटी के बारे में जानना है तो कमेंट करो। और याद रहे, आपको एक बात बता दूँ, आजकल यूट्यूब पे बहुत लोग चूतिया बना रहे हैं। लोग बोलते हैं दो हज़ार दो, पाँच हज़ार दो, घर बैठे दीक्षा लो। याद रखो, कभी घर बैठे दीक्षा नहीं होती है। दीक्षा बन, दीक्षा के लिए गुरु के पास जाना पड़ता है। गुरु मंत्र से आपके कान फूके जाते हैं। बहुत क्रिया है, मैं अभी पूरी क्रिया नहीं बताऊंगा, नहीं तो ढोंगी लोग वही बातें करेंगे और आपको चूतिया बनाएंगे, इसलिए मैं पूरी क्रिया नहीं बताऊंगा, इस पर ओपन नहीं करूंगा। तो आप लोग किसी को ऐसे पैसे डालकर फंसे नहीं। फ़ोन पर कभी गुरु दीक्षा होती नहीं है। गुरु दीक्षा जा सौ रुपये में होती है, सौ दो सौ रुपये में। ये क्या लोग चूतिया बना रहे हैं, इसलिए मुझे गुस्सा आता है ये सब देखकर, समझे आप। मैं एक बार लाइव आऊँगा या फिर करीब करीब एक तीस मिनट का अच्छा वीडियो रिकॉर्ड करके बात करेंगे हम, क्योंकि बहुत सी बातें करना है, बहुत सी बातें तंत्र मंत्र के बारे में आपको समझाना है। बात करेंगे तभी तो आपका ज्ञान बढ़ेगा। अगर मैं आपसे बात नहीं करूँगा, आपको समझाऊंगा नहीं, तो ज्ञान नहीं बढ़ेगा ना। तो मैं सोच रहा हूँ कि एक तीस मिनट का अच्छा वीडियो बनाऊँ ताकि हम उसमें बात कर सकें। तो देखते हैं मित्रों, आ, कल शाम में हो सके तो आप लोग आ जाना। कल शाम में अपन लाइव करेंगे करेंगे और उस पर अपन बात करेंगे। आपके कुछ सवाल हो तो आप लोग पूछना, उस बारे में भी मैं बताऊंगा, ठीक है। और एक छोटी सी बात और बता दूं आपको मैं कि यूट्यूब से पैसा कमाना मेरा कभी उद्देश्य नहीं था। अगर उद्देश्य होता तो मेरा चैनल कभी बंद नहीं होता, क्योंकि दोस्तों लोग सौ सौ सब्सक्राइबर के लिए मरते हैं और मुझे ग्यारह सौ बारह सौ सब्सक्राइबर आप लोगों ने सिर्फ दस में दस दस या बारह दिन में दिए। तो आप सोचिए, जब दस बारह दिन में मुझे बारह सौ सब्सक्राइबर मिले, फिर भी मैंने चैनल बंद किया, क्योंकि मेरा इससे कोई इनकम सोर्स का ये मेरा माध्यम नहीं था, या ये सोच के मैंने चैनल चालू नहीं किया था। तो यही मैं आपसे बात क्लियर कर रहा हूँ कि आप जहाँ पर है यहाँ पे आपको सच्चा ज्ञान मिलेगा। हिम्मत आप में होनी चाहिए कि आप में कितनी हिम्मत है सीखने की, आप में कितनी काबिलियत है, ये आपके ऊपर निर्भर करता है। आपके ऊपर सब तय करता है कि आप सीखोगे या नहीं।